घर और किचन के काम करना बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन हमें कुछ स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स पता हो तो यही काम आसान हो जाता है। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Kitchen tips एंड ट्रिक्स। तो चलिए देर ना करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला टिप्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। कप हम सभी के घर पर होते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इन्हें रखने का तरीका हमें सही से पता नहीं होता है। कप के ऊपर कप रखकर हम उसे कहीं भी रख देते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही जल्दी से ये टूट जाते हैं। इसे रखने का बहुत ही अच्छा तरीका मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे आप इसे बहुत अच्छे से रख पाएंगे। इसकी जो डंडी जो हम पकड़ते हैं वो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक कप लेना है और जो कप का हैंडल है दूसरे कप के अंदर इस तरीके से फिक्स कर लेना है। और तीसरे कप को हम इस तरीके से इसके हैंडल को कप के अंदर डालकर फिक्स कर देंगे। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि कप को मैं कैसे फिक्स कर रही हूँ। चौथे कप को आपको इसके अंदर आपको इस तरीके से कवर करके रखना है उसके हैंडल को, और उस कप के दूसरे हैंडल को इस कप के अंदर डाल देना है। तो इस तरीके से आपको चारों कप अच्छे से सेट करके रखना है। इस तरीके से ये बहुत अच्छे से फिक्स हो जाता है। आप कहीं पर भी सफ़र में जा रहे हैं, इसको लेकर जाएंगे, आपके कप कभी भी नहीं टूटेंगे। इन चारों कप को सेट करने के बाद इन्हें आपको न्यूज़पेपर के अंदर इस तरीके से कवर कर लेना है और इस पर धागा या रबड़ लगा देना है। उसके बाद इसे एक पॉलीथीन में इस तरीके से आपको पैक कर लेना है। इस तरीके से ये जगह भी बहुत कम घेरते हैं। तो है ना दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल आइडिया। जब भी आप कप को ले जाएं तो इस ट्रिक को आप ज़रूर यूज करें। चलिए फटाफट अब देख लेते हैं दूसरा टिप्स। तो दूसरा टिप्स हमारा है हरी मिर्च को लेकर फ्रेंड्स। तो इसकी डंडियाँ हमने तोड़कर निकाल दी हैं और इसे मैं पानी के बोतल में डालकर रख दूँगी। तो इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी डालकर, तो इससे हमारा फ्रिज भी गंदा नहीं होगा और हमारे मिर्च भी हरे भरे रहेंगे और ख़राब नहीं होंगे। तो दोस्तों, ये टिप्स आपको बहुत ही पसंद आया होगा। ये बढ़ते हैं अपने यूजफुल अगली टिप्स की तरफ। घिया का इस्तेमाल तो ज़्यादातर हम खाने में करते हैं, लेकिन इसका यूज एक बहुत बढ़िया मैं आपको बताऊंगी और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगा। इमरजेंसी में आपके बहुत ज़्यादा काम भी आएगा। तो जब भी हम घिया या लौकी को कट करते हैं तो आपने देखा होगा इसमें से कुछ लिस लिसा सा पदार्थ निकलता है, येलो कलर का चिपचिपा सा पानी पानी निकलता है। आप सभी ने देखा होगा, कभी आप लौकी को कट कीजिएगा तब देखिएगा इसकी साइडों में निकलता है।
इसके साइडों से आपको इस तरीके से इसे ले लेना है। कई बार आपने देखा होगा कि हमारे खुजली हो जाती है। खुजली वाली जगह पर आपको इस तरीके से इसे लगा लेना है। पहली बार में ही आपकी खुजली एकदम गायब हो जाएगी। महँगे महँगे आप ट्यूब लगाते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, कभी इस tips को आप ज़रूर से आजमाइएगा। एक बार में आपकी खुजली ऐसे गायब हो जाएगी उस जगह पर थी ही नहीं। चाहे जितनी भी भयंकर से भयंकर खुजली हो, इस tips से वो दूर हो जाएगी। जब भी आप लौकी को यूज़ करें तो उसे खुला बिल्कुल भी ना रखें। आपको इस तरीके से सिल्वर फॉइल पेपर लेना है और उसे कवर कर लेना है। इससे आपकी घी या कोई भी सब्ज़ी जो आपने आधी काट के फ्रिज में रखी है, वो सूखेगी भी नहीं और बहुत अच्छे से कवर हो जाती है। ना दोस्तों, कितना अच्छा सा आइडिया। उम्मीद करती हूँ आपको ये tips भी अच्छी लगी होगी। अगली tips हमारी है पोछा लगाने को लेकर। कई बार होता है फ्रेंड्स, हमारे कमर में दर्द होता है या फिर हमारी तबीयत सही नहीं होती है। कई सारे लोगों को आपने देखा होगा इस तरह से पोछा लगाते हुए। हम क्या करते हैं कि वाइपर पे इस तरीके से पोछा डाल देते हैं और इस तरीके से पोछा लगाना शुरू कर देते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा दिक्कत पता है कब आती है? जब ये कपड़ा ना बार बार निकल जाता है। जब ये इस तरीके से निकल जाता है तो हमें बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और बार बार हमें इसे संभालना पड़ता है। जब कभी भी आप इस तरीके से पोछा लगाएँ तो छोटा सा ट्रिक यूज़ कर लीजिएगा। आपका कपड़ा ऐसे फिक्स हो जाएगा ना, इतना भी आप इसे हिलाओगे डुलाओगे ना, बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। यहाँ पर मैं बता रही हूँ आपको, सबसे पहले हम पोछे या कपड़े को अच्छे से गीला कर लेंगे। इस तरीके से हम इसे रख लेंगे। वाइपर में आपको इसको वैसे ही रख देना है, जैसे भी आप करते हो, जैसे भी आप कपड़ा फंसाते हो, आपको फंसा देना है। और आपको दोस्तों लेना है क्लॉथ क्लिप और ऊपर की साइड पर इस तरीके से आपको लगा देना है। इस तरीके से ये लगाने से ये बहुत ही अच्छी तरीके से फिक्स हो जाता है। चाहे आप कितना भी मर्जी हिला डुला लें या वाइपर को आप कैसे भी उठा के पटकिए, बिल्कुल भी ये जो कपड़ा है ना, ना खुलता नहीं है। तो आप भी इस तरीके से कपड़े को वाइपर में लपेट कर कर अपने घर में झाड़ू पोछा करते हैं ना तो, तो एक बार इस ट्रिक को आप यूज करके ज़रूर देखना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और इस तरीके से आप चिमटी लगाकर आप अपने पूरे घर में, बेड के नीचे, सोफे के नीचे, चाहे कहीं भी आप पोछा लगा लें, ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं। ये देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है, बेड के नीचे इस तरीके से हम पोछा लगाते हैं तो, तो, तो हमारा पोछा बेड के अंदर ही रह जाता है, वाइपर बाहर आ जाता है। तो इस तरीके से आप क्लोथ क्लिप लगाकर पोछा लगाओगे तो ये अच्छे से फिक्स हो जाता है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये छोटा सा ट्रिक्स ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा।
और अगला जो टिप्स हमारा है वो भी वाइपर को लेकर ही है। तो कई बार होता है कि जो वाइपर हमारा होता है बहुत ही ज़्यादा लूज हो जाता है। यहाँ पर देखिए इसका जो हैंडल होता है जहाँ से हम पकड़ते हैं कई बार ये ढीला हो जाता है और इसको पकड़ कर हम पोछा लगाते हैं तो कई बार है ना यह फिसल कर हमारे हाथ में ही रह जाता है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें लेना है एक पॉलीथीन। इसे लेने के बाद आपको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, इसके सर्कल कट करना है। बस आपको इस तरीके से गोल गोल कैंची को घुमाना है और आपका सर्कल कट कर तैयार हो जाएगा। और अब हम क्या करेंगे कि इसमें से एक पॉलीथीन लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से इसे लगा देंगे। अब आप सोच रहे होंगे इसकी जगह हम यहाँ पर कपड़ा भी लगा सकते हैं, लेकिन आप कपड़ा यूज करेंगे तो, तो कपड़ा जो होता है दोस्तों वो बहुत ही जल्दी गल जाता है और पॉलीथीन होता है जो ना दोस्तों जल्दी से ये गलता नहीं है। और जो एक्स्ट्रा है इसे हम तरीके से कैंची से कट कर देंगे। ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से फिक्स हो गया है। अब ये बिल्कुल भी यहाँ से हिलेगा डुलेगा नहीं। भी आप पोछा लगाएंगे ना तो ये बिल्कुल भी निकलेगा नहीं। छोटा सा टिप्स है लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। I hope दोस्तों ये छोटा सा टिप्स आपको ज़रूर पसंद आया होगा। नेक्स्ट टिप बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। जब भी आप सूखी सब्जी बना रहे हैं ना तो, तो आपकी सब्जी बहुत ही जल्दी से बन जाएगी। और साथ ही हम दोस्तों एक ऐसी टिप्स यूज करेंगे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। सब्जी में हम बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे और हमारी सब्जी बहुत ही जल्दी पक भी जाएगी। सब्जी को अच्छे से भुनने के बाद इसके ऊपर मैं थाली रख दी हूँ और थाली के ऊपर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, जैसे जैसे हमारी सब्जी पकेगी वैसे वैसे पानी जो है गर्म होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं थाली के नीचे पानी वाष्पित होकर लगा है। इस तरीके से हमारे सब्जी को पानी भी मिलता रहेगा और हमारी सब्जी जलेगी नहीं और बहुत ही स्वाद बनेगी सब्जी। उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप्स भी अच्छा लगा होगा। ये कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा टिप्स सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। आज की यूजफुल वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर कल एक नई वीडियो के साथ। Bye everyone, thanks for watching, bye.